तो दोस्तों एक वाँ फिर से स्वागत है आपका हमारी वीडियो में और देखे कि ये घोड़ा जो है यहाँ पर किस तरीके से रोड के नीचे उतर गया करीब तीन फिट नीचे चला गया है और सामने ये रोड जो आपको दिखाए दे रहा है ये नया हाइवे बन रहा है यह यहां से ड्राइबर साब इसको चड़ाने की कोशिश कर रहा था इस तरफ से आया था ये और यहां से देखिए ये चड़ने की जगह आपको दिखाए दे रही है यहां से चड़ने की कोशिश कर रहा था और ड्राइबर साब ने ब्रेक भी मारे बहुत कसके और देखिए कह तो है एक्सल भी टूट गया है काफी जोर लगाया इन्होंने तो जोर लगाने की बज़े से एक्सल टूट गया है तो देखिए तो कि किस तरीके से किस कंडिशन में यह खड़ा हुआ यहाँ पर और यह वो जगे जहां पर यह चड़ाने की कोशिच कर रहे थे और मिट्टी भी काफी जो है अभी नम है क्योंकि बारिश हो चुकी थी यहाँ पर और यह कल रात का यहां पर फसा खड़ा हुआ है और एक्सल टूट जाने की वज़े से रात में दुकाने बंद हो जाती है तो इनका काम हो नहीं पाया तो यह अपनी गाड़ी को यहां से नहीं निकाल है और रात में ड्राइबर सहाब जो वह घोड़े कंद्री है केविन के अंदर सो रहे हैं इस समय तो हमने उन्हें डिश्टब नहीं किया है केवल वीडियो बनाई है तो देखें किस तरीके से नीचे के जो तीनों टायर है वह उतर चुके है और एक्सल भी आपको दिखाए नहीं और देखिए कि पीछे और गहरा गड़ा है मतलब यहां पर एक चोटा सा नाला जैसा है और यह नाले के अंदर चला जाता तो निकालना मुश्किल पड़ जाता लोड गाड़ी यह देखिए और कम से कम 35-40 चन बजन होगा इसके अंदर और ऐसी हालात में इसको उपर निकालना भी बड़ा टेड़ी खीड है तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसका एकसल जो है जो कहां पर टूटा हुआ है और इसी वज़े से यह राद बर हिल गारा वरना यह राती में निकल के चला जाता है यहां से यह देखिए जिससे टायर गहुमते हैं जो इसके संद्री हैं और देखिए कम से कम तीन फिट उची जगह है तीन फिट रोड ऊपर है और पई यह तीन फिट नीचे चले गए और नीचे पत्थर भी आपको पड़ा हुआ दिखाई दे रहा है और उस पत्थर की ठोकर जो है बहुत कर रही है उसकी वज़े से यह उपर नही और क्रेन जो है यहां पर अभी नहीं आ पाई है क्रेन जो है कुछ देर में आएगी थोड़ी देर के बाद जब इसका एक्सल वगारा सही हो जाएगा तो तब यह जो है गोड़ा बाहर निंकल पाएगा और अगर हम मौके पर हुए यहां पर तो उसकी वीडियो आपको दे जाल करें के आया था देखे टायर जो है पत्थर के नीचे है बिल्कुल ठोकर बनी हुई है तो यहां से यह गाड़ी जो थी उपर चड़ना किसी भी हालत में संभव नहीं था तो काफी जोर लगाया और सामने से यह रोड यहीं से घोड़ा आया था यहां से घूमते हुए उपर चड़ायतने की कोशिच करी और सीधा नीचे चला गया तो उमीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा और कैसा लगा हमें कॉमेंट करके बताईएगा चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करिएगा है मिलते हैं आपको किसी और नेक्श वीडियो में और द